जब तक ये तेरह सौ तीन वाली लड़ाई नहीं हुई थी तो सिसोदा का सामंत कौन बना बैठा हुआ है? लक्ष्मण। हरि सिंह उसका बड़ा बेटा है। सिसोदा का अगला सामंत कौन बनेगा? हरि सिंह। एक दिन हरि सिंह अपने कुछ दोस्तों के साथ में शिकार करने के लिए जा रहा था। उसके दोस्त जा रहे, वो जा रहा साथ में घोड़ों पे बैठ के जा रहे, चारों तरफ खेत, बीच में घोड़े दौड़ते हुए जा रहे हैं। एक लड़की अपनी भैंस को पानी पिलाने के लिए जा रही थी, तो वो खेत के साइड साइड में चले, रास्ते के साइड साइड में पानी पिलाने के लिए उसको लेके जा रही। भैंस की रस्सी उसके हाथ में पकड़ी हुई, भैंस उसके पीछे पीछे आए। वो जो हरि सिंह के साथ में बाकी जो लड़के और थे, हरि सिंह के जो दोस्त थे, उनमें से किसी एक दोस्त ने उस लड़की को छेड़ लिया, उस लड़की पे कोई कमेंट पास कर दिया, लड़की कुछ बोल दिया। तो उस लड़की ने उधर देखा ही नहीं, उस लड़की के हाथ में रस्सी थी, उसने रस्सी घुमाई, घुमा के उसके घोड़े पे फेंकी, तो घोड़ा और घुड़सवार दोनों नीचे। तो बाकी वालों ने देखा अरे क्या हुआ क्या, तो किसी ने कहा अरे वो लड़की को इसने छेड़ा था और वो रस्सी घुमा के फेंक के गई तो घोड़ा और घुड़सवार दोनों नीचे आ गए। ऐसे कैसे फेंकी, भगवान जाने कैसे फेंकी, पर इसको तो गिरा गई। तो उन्होंने कहा खड़ा हो जा, खड़ा हो जा, हमने तेरा वीडियो नहीं बनाया, कोई बात नहीं करो, है ना, हम किसी को बताएंगे नहीं कि तेरे कोई लड़की पटक के चली गई थी, अपने तू तो खड़ा हो जा। तो बेचारा खड़ा हो गया, वहां से आगे चले, हंसने लगे यार ठीक है, लड़की बहादुर थी, इस प्रकार से गिरा गई। थोड़ी देर बाद में इन्होंने एक जंगली सुअर का शिकार किया। किसका शिकार किया? जंगली सुअर को अपने राजस्थान में सबसे खतरनाक जानवर माना जाता था कि जंगली सुअर से ज्यादा खतरनाक शिकार किसी का नहीं। और जंगली सुअर के शिकार के लिए पंद्रह बीस लोग इकट्ठे होके जाते। यदि एक आदमी जंगली सुअर का शिकार करने जाता तो जंगली सुअर उस आदमी को मार देता। इतना शक्तिशाली माना जाता था जंगली सुअर जो था। और जंगली सुअर के कभी आप देखना भी फोटो वोटो, उसके दांत होता आगे, दांत। तो कहते हैं जंगली सुअर इतना शक्तिशाली होता कि अपने दांत को घोड़े के लगा के घोड़े को फेंक दे ऊपर से, इतनी ताकत होती है जंगली सुअर के अंदर। और अपने तो आप राजस्थानी का लिटरेचर पढ़ो कभी, जंगली सुअर की इतनी तारीफ है कि अपने तो वैसे बताया कि जंगली सुअर शेर से भी ताकतवर होता है। सुअर सुअर होता है यार, उससे ज्यादा बहादुर तो और कौन होगा जंगली सुअर। और अपने तो कहानियां है कि अपने अरावली की जो पहाड़ियां थी, इन पहाड़ियों में खूब सारे जंगली सुअर रहते किसी टाइम में। और एक बार कोई एक राजकुमार था यहाँ, और उस राजकुमार को लगा जंगली सुअरों का शिकार किया जाए, और उसने भाई साहब पीछा करना शुरू किया और डेली एक आधे जंगली सुअर को मारे, और धीरे धीरे उसने सारे पहाड़ों के जंगली सुअर मारे। फाइनली एक जोड़ा बचा, सुअर और उसकी पत्नी। सुअर की पत्नी को अपनी राजस्थानी भाषा में बोलते हैं भूंडण। क्या बोलते हैं? भूंडण मतलब मादा सुअर, फीमेल सुअर जो होती है उसको क्या बोलते हैं अपने? अरे ये अपने राजस्थानी भाषा का जोरदार सी चीज है। अपनी भाषा में इतने वर्ड है, इतने ज्यादा वर्ड है जिसकी कोई हद नहीं। ओए मैं तुम्हारा शिकार कर लूंगा रे, बीच में बातें कर रहे हो बेटे बेटे उधर। तो जंगली सुअर की पत्नी क्या कहा जाता है? ऊंट। तो आपने देखो कि हिंदी के अंदर एक वर्ड है ऊंट, ऊंट की पत्नी का ऊंटनी क्या है? अपने राजस्थानी में है सांड।
क्या बोलते हैं उसको? सुअर की पत्नी हिंदी वाले कहते हैं मादा सुअर। अपने मादा सुअर नहीं, अपने क्या है? उधर भेड़ का पति हिंदी कहती है नर भेड़, क्या कहती है? नर। अपने कहते हैं मिंडो, घेटो, तो मिंडा घेटा ऐसे शब्द है। वहां गाय का बच्चा बछड़ा, भैंस का बच्चा बछड़ा, अपने नहीं, गाय का बच्चा टोगड़ियो, भैंस का बच्चा का पाडियो, अपने अलग अलग शब्द है। उधर कुत्ते का बच्चा आगे पिल्ला, बिल्ली का बच्चा आगे पिल्ला ना, कुत्ते का बच्चा कुकरियो, बिल्ली का बच्चा मिनियो। कितने सारे वर्ड है साहब, राजस्थान राजस्थानी है। तो सुअर की पत्नी क्या हो गई? पहाड़ को अपनी भाषा में बोलते हैं मगरा। पहाड़ को क्या बोलते हैं? तो एक जोड़ा है, सुअर और भुंडन दो बच्चे हुए पहाड़ के अंदर अपनी गुफा के अंदर बैठे हुए, और एक दिन उन्होंने सुबह सुबह आवाज सुनी कि बाहर कोई राजकुमार अपने दस पंद्रह घुड़सवारों के साथ भाले भाले ठोक रहा है, इधर उधर ढूंढ रहा है कि कौन बचा हुआ है, आज मारते हैं कोई एक आधा बचा हुआ है। बेचारी वो भूंडन बाहर सिर निकाल के देखती तो देखती है कि भाई राजकुमार बाहर तैयार खड़ा है, अब अपने को मारेगा। और वो अपने उसको पति को कहती है कि पीछे रास्ता है, भाग जाते हैं, नहीं ये मार देगा, बाकी सबको तो मार दिया, अपने ही दो बच्चे अभी आज अपने को मारने के लिए आया है। तो सुअर अपनी वाइफ को वापस कहता है कि मगरो छोड़ू हूं नहीं, मगरो छोड़ू, मैं मगरा छोड़ के कहीं भी नहीं जाऊं। मगरा मतलब पहाड़, इस पहाड़ को छोड़ के मैं कहीं भी। भूंडन मत बिलमाए, बिलमाने का मतलब होता है डिस्ट्रैक्ट करना, राजी करना, किसी चीज को दूसरी चीज के लिए राजी करना। कि भूंडन तू मुझे राजी करने की कोशिश मत कर, मैं ये पहाड़ छोड़ के कहीं भी, मगरो छोड़ू हूं नहीं, भूंडन मत बिलमाए, सेला टकरा झेल स्यूं। सेल मतलब होता है भाला, सेल मतलब क्या होता है? सेला टकरा झेल स्यूं, मैं भालों की टकरे झेलता रहूंगा। भाजा वंश लजाए, यदि मैं भाग गया तो मेरा वंश लज्जित हो जाएगा, लोग क्या बात करेंगे कि सुअर होके भाग गया था। इसलिए हे भूंडन तू मुझे राजी करने की कोशिश मत कर, मैं ये मगरा छोड़ के कहीं भी। और तू तो एक काम कर, इस राजकुमार को बाहर जाके कह कि भाग जा वापस, वरना मैं मार दूंगा आज इन सबको। पर इस राजकुमार को जाके कह कि या तो भाग जा या अपनी पत्नी के पास समाचार भेज दे कि सती होने की तैयारी कर ले, मैं मारूंगा आज इन सबको। तो मतलब अपने सुअर की वैसे ही बहादुरी के किस्से है। तो अरि सिंह और अरि सिंह के जो भी साथी थे वो किसका शिकार करने के लिए गए? सुअर। और अरि सिंह ने एक जंगली सुअर के तीर मारा, तीर लगने के बाद में जंगली सुअर मरा नहीं, जंगली सुअर निकल गया, आगे की तरफ निकल गया। मतलब तीर लगने के बाद में भी मरा नहीं वो, वो एक खेत के अंदर घुस गया। खेत में घुसा तो अरि सिंह उस खेत में उसके पीछे, और जैसे अरि सिंह घोड़ा लेके खेत में घुसने लगा, वही लड़की भैंस वाली लड़की आगे तैयार खड़ी थी। उसने कहा किधर भाई साहब, खेत एकदम खड़ी फसल के अंदर घोड़ा घुसा रहा, दिख नहीं रहा तेरे को कि खेत बर्बाद हो जाएगा। और उसने अरे अरे मेरा वो सुअर चला गया, शिकार चला गया, मुझे वो पकड़ना है। उसने कहा यहां खड़ा रहे और मैं पकड़ के लेके जाऊंगी उसको, हमारा खेत खराब नहीं कर सकता, तू पकड़ लाई, वो सुअर है मार देगा। उसने कहा ऐसे डली पकड़ती हूँ, खड़ा रह तू यहां।
उसने अपना तीर कमान उठाया, लड़की ने अंदर गई, उस सुअर के एक आधा तीर और मारा, मारा उसको घसीटते हुए बाहर लाई और हरि सिंह को ला गया, ले ये ले तेरा शिकार ले जा। और हरि सिंह को लगा कि यार क्या बहादुर लड़की है, थोड़ी देर पहले भैंस की रस्सी से अपने घोड़े और घुड़सवार को गिरा गई और अब किसको मार के लेके आई है, जंगली सुअर। और हरि सिंह ने पूछा उससे कि ब्याह नहीं हुआ तुम्हारा? नहीं। कहाँ है पापा, कहाँ है तुम्हारे? उसके पिताजी के पास गया और उसके पिताजी के जाकर कहा कि मैं सिसोदा का राजकुमार हरि सिंह हूं, आपकी इस बहादुर लड़की से शादी करना चाहता हूं। पिताजी एक साधारण से किसान, ये राजकुमार खुद जाके बात करे तो क्यों नहीं तैयार हो? उनका साहब अभी लो फेरे करो आप तो। सात आठ दोस्त गए हुए थे, बारात पूरी की पूरी तैयार थी और हरि सिंह की उस लड़की के साथ में शादी कर दी गई। वहां से वापस आए, पर अब हरि सिंह को डर लगे कि घर पे जाके पिताजी को बताऊंगा तो पिताजी मारेंगे कि बड़ा यूं गया चलता शिकार करने गया था और खुद ही शिकार हो गया, आधे टाइम ब्याह करके आया। तो उसको लगा यार क्या किया जाए। तो उसने अपनी मम्मी को बताया, अपने भाइयों को बताया, भाई मैंने ऐसे ऐसे ब्याह कर लिया है और अब पापा को कैसे बताऊं। तो मम्मी ने भाइयों ने कहा थोड़े दिन चुप रहे और दूसरे गांव के अंदर जाकर रहने लग जाओ, थोड़े दिन किसी को बात बतानी नहीं है, तुम्हारे पिताजी का मूड कभी सही होगा तब धीरे धीरे बता देंगे। तो बताया नहीं। अब वो खूब सारा इलाका होता था, एक गांव में पिताजी रहते हैं, गांव में किसी के पास वाले गांव में हरि सिंह अपनी पत्नी के साथ जाकर रहने लग गया। धीरे धीरे इनके एक बेटा हुआ, बेटे का क्या नाम रखा गया? हमीर। क्या रखा गया? तब तक भी इन्होंने लक्ष्मण सिंह को बताया नहीं भाई मेरी एक पत्नी और, और उसके बेटा हो गया, बाकी घर वालों को पता, इनको नहीं पता। इतने में तेरह सौ तीन वाली लड़ाई हुई, तेरह सौ तीन की लड़ाई में लक्ष्मण सिंह गए, हरि सिंह गया, हरि सिंह के छह भाई और गए, सारे लड़ते हुए उस लड़ाई में मर। एक भाई बचा इनका, उस भाई का नाम था अजय सिंह। क्या नाम था उस भाई का? अजय सिंह नाम का भाई बचा। अब लक्ष्मण सिंह भी मर गया, हरि सिंह भी मर गया, तो सिसोदा का सामंत कौन बनेगा? तो अजय सिंह सिसोदा का सामंत बना। अजय सिंह को पता था कि मेरे भैया की एक शादी और की भी है और मेरा एक भतीजा और है, तो अजय सिंह अपनी भाभी के और भतीजे के पास गया, मतलब हमीर और हमीर की मम्मी के पास गया और इनको जाकर कहा, भाभी जी ठीक है भैया नहीं बता पाए थे हमारे घर के अंदर, बाकियों को तो बता दिया, पिताजी को नहीं बता पाए, पर आपका हिस्सा तो है सिसोदा में, भैया सिसोदा गए थे, इसलिए आप सिसोदा चलो और वहां रहो, आपका घर पड़ा वहां जाके रहो। अब जो हो गई वो बात तो हो गई। तो हमीर और हमीर की माँ वापस आगे कहाँ रहने लग गए? सिसोदा। अब हमीर का पालन पोषण चाचा जी कर रहे हैं, वहां चाचा जी के साथ में रहता है। चाचा जी के खुद के एक बेटा, उसका नाम है सज्जन। क्या नाम था? सज्जन सिंह। और एक दिन आसपास के जो लोग थे, सिसोदा के आसपास के लोग थे, उन्होंने अजय सिंह को आगे कहा कि अजय सिंह जी यहाँ पर पास में कोई डाकू है और वो हमें परेशान करता है, वो हमारे साथ में मारपीट कर लेता। कौन है भाई पता लगाओ। पता चला एक बंदा था, इसका नाम था मुंजा बड़ेचा। क्या नाम था? मुंजा। मुंजा क्या नाम है? कि मुंजा बड़ेचा नाम का एक आदमी, और वो आसपास के लोगों को तंग करता है। और अजय सिंह ने अपने बेटे सज्जन सिंह को कहा कि सज्जन जा और जाके मुंजा बड़ेचा को पीट गया। सज्जन सिंह गया और जाके मुंजा बड़ेचा से लड़ाई की, लेकिन मुंजा बड़ेचा ने सज्जन सिंह को पीट दिया। तो सज्जन सिंह वापस आया, उसने कहा डेढ़ी पार नहीं पड़ी।
पास में हमीर खड़ा था, चौदह पंद्रह साल का था, हमीर खड़ा था। हमीर ने कहा अंकल मैं जाऊं मुंजा बालेचा से लड़ने के लिए? और अंकल ने कहा यार तू तो अभी तक किसी लड़ाई में गया ही नहीं, तेरे को इतने बड़े डाकू के खिलाफ तो कैसे भेजा जाए? और उसने कहा कि चाचा जी पहले इस्तेमाल करो, एक बार भेज के तो देखो आप। इस बार भेजा हमीर को। हमीर मुंजा बालेचा गर्दन काट के लाता है। और चाचा जी क्या राजी हुए यार, शाबाश मेरे चीते, क्या मारा यार, उससे जीत के आया तू। और उन्होंने कहा कि भाई वैसे भी यदि लड़ाई ना होती तेरह सौ तीन वाली तो लक्ष्मण सिंह जी के बाद में अगला सामंत कौन बनता? हरि सिंह। और हरि सिंह के बाद कौन बनता? अमीर। ये तो तेरह सौ तीन के अंदर परिस्थितियां बदल गई, इसलिए मैं सामंत बना, लेकिन मैं कहूंगा कि मेरे बाद मेरा बेटा सज्जन सामंत नहीं बने, मेरे बाद मेरा भतीजा बनेगा। और भतीजा कौन है? इसलिए सिसोदा का राज किसको दे दिया गया? हमीर। और यही हमीर आगे चल के बाद में चित्तौड़ पे कब्जा करता है। कहां कब्जा करता है? चित्तौड़। अजय सिंह का बेटा कौन था जो मुंजा बड़े नहीं पर? सज्जन बड़ा नाराज हुआ। सज्जन ने कहा पिताजी यार नाम सज्जन है लेकिन काम आप दुर्जन कर रहे हैं, और आप मेरा राज्य किसको दे रहे हैं? आपके बाद मुझे मिलना चाहिए, आप चाचा जी आप ताऊ जी वाले बेटे को दे गए। इसलिए सज्जन यहां से नाराज होके चला गया महाराष्ट्र। कहां चला गया? महाराष्ट्र। सिसोदा से एक लड़का चला गया महाराष्ट्र। वो लड़का कौन है? सज्जन। उस सज्जन सिंह जो कि महाराष्ट्र चला गया था, उसकी उन्नीसवीं पीढ़ी के अंदर महाराष्ट्र में पैदा होते हैं महाराज छत्रपति shivaji। कौन पैदा होते हैं? महाराज छत्रपति shivaji। इसलिए उन्होंने कहा था कि मैं सिसोदिया हूं। मैं क्या हूं? क्योंकि मेरे पूर्वज कभी किस गांव से आए थे? सिसोदा गांव से आए थे। तो ब्लड कभी ना कभी तो वापस उफान मारता है। सज्जन सिंह वाला वहां जाने के बाद भी shivaji वहां बाद में फुफकारे, कई सालों बाद में shivaji ने कहा मैं भी लड़ूंगा। इसलिए shivaji ने हमेशा मानते थे कि हम mewar वालों के छोटे भाई हैं। किसके छोटे भाई हैं? भाई mewar वाले तो किसके वंशज हो गए? हरि सिंह के। वो छोटे वाले भाई के थे। इसलिए shivaji हमेशा mewar के राजा को भाई साहब ही कहते थे। तो mewar में जो भी राजा वो हमारे क्या लगते हैं? भाई साहब लगते हैं कि वो हमारे भाई हैं भाई, उनसे पूछ के हमें काम करना। तो खूब यूं mewar महाराष्ट्र वाले हमेशा से मानते रहे कि mewar वाले हमारे बड़े भाई की तरह हैं। तो सिसोदा गांव से दो बंदे निकले। एक सिसोदा गांव से कौन निकला? हमीर, जो कब्जा करता है चित्तौड़। एक सिसोदा से निकला सज्जन सिंह जो गया महाराष्ट्र, और सज्जन सिंह की पीढ़ी में आगे कौन आए? shivaji। तो जब आप shivaji पढ़ोगे तब आप पढ़ोगे कि shivaji सिसोदिया थे। क्या थे? तो तब अपने लगता है सिसोदिया तो mewar में थे, shivaji कहाँ आ गए? shivaji तो महाराष्ट्र में बैठे हैं। पर तब आप समझ जाना कि कैसे है, बात समझ में आ जाएगी। अच्छा, इस गांव के जो, जिस गांव को हम सिसोदा बोलते हैं, जहां से हमीर गया था, इस गांव की स्थापना करने वाला बंदा कौन है? कौन था?